Friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं radhika jeweltech के बारे में। करंटली डेली चार्ट पर है, हमारे मेंबर्स ने ही रिक्वेस्ट किया है, तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स मिल जाएंगे, short term long term stock sessions मिल जाएंगे, तो ये जाकर आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम स्टॉक की बात करते हैं, मैंने ऑलरेडी आपको, अ, करीब 130 के समथिंग ही एक वीडियो दिया था, तब क्लियरली कहा था 160 और करीब 200 का लेवल होने वाला है जो आपका मेन रेजिस्टेंस होगा, और यहाँ से आपको बहुत इजीली एक अच्छा सेलिंग देखने के लिए मिल सकता है। और जब भी सेलिंग आएगा तो सेलिंग बड़ा होने वाला है, नॉर्मल सेलिंग नहीं होगा, कम से कम 35-50% इस टाइप का करेक्शन आपको वहाँ पर देखने के लिए मिल सकता है। या तो फिर स्टॉक आपको 6 महीने और 1 साल के लिए वॉलेटाइल या साइडवेज भी देखने के लिए मिल सकता है। तो जरूरी नहीं सेलिंग होगा, साइडवेज वॉलेटाइल भी जा सकता है। लेकिन यहाँ से अगर आप बाइंग करने के लिए प्लान कर रहे हो तो बहुत हाई रिस्क में आप प्लान कर रहे हो, क्योंकि जो मेरे पास मैसेज आए हैं, जो मेंबर्स ने मैसेज किया है कि हमने 60 का बाइंग किया है, 65 का बाइंग किया है, तो पैसा ऑलरेडी लोगों का डबल हो चुका है, किसी का ट्रिपल हो चुका है, तो प्रॉफिट बुकिंग आने ही वाला है वहाँ पर। तो जब भी सेलिंग आएगा बड़ा होगा। सेम, अ, 157, 158 के लेवल से सेलिंग आना स्टार्ट हुआ है और हम ऑलरेडी एक बार 105 का लो लगा चुके हैं। अभी सेकंड टाइम ट्रेड कर रहे हैं। जब ये बाइंग आया था मैंने तब भी आपको कहा था कि जस्ट एक बाइंग है, एक बाउंस है, तो इस बाउंस में ट्रैप मत होना, आने वाले टाइम में आपको फिर करेक्शन देखने के लिए मिल सकता है। अभी हम कंटिन्यू कर रहे हैं। अभी के लिए जो हमारा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो हंड्रेड रुपीज़ के आसपास ही है, तो 100 का लेवल हो गया, 105 आप ले लो, सेम लेवल ही है, ठीक है। तो ये पूरा एक रेंज अभी के लिए बनने वाला है जो कि वॉलेटाइल या साइडवेज हो सकता है। Then आने वाले टाइम में आपको ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलेगा। अगर ब्रेकडाउन देता है तो हम अगला लेवल करीब अस्सी रुपये तक जा सकते हैं, और अगर ब्रेकआउट करके निकलता है वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी फाइव का लेवल, तो हम करीब वन थर्टी फोर, अ, फाइव से लेकर वन, अ, फोर्टी के लेवल तक अपसाइड पर जा सकते हैं। बाकी यहाँ पर बाइंग प्लान करने का ज़्यादा कोई सेंस नहीं बनता है अगर हम शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग की बात करते हैं, क्योंकि फिलहाल नेगेटिव है। तो जब तक ट्रेंड रिवर्स नहीं होता है तब तक के लिए कम से कम अवॉइड करना चाहिए। ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम ये दे चुका है, ठीक है, 200% अ, के आसपास कंप्लीट कर देता अगर ये वन, अ, सिक्सटी, सेवेंटी के आसपास चला जाता। अभी अगर आप देखोगे तो करीब इसने वन एटी परसेंट के आसपास का रिटर्न बना कर दिया है। तो ज़्यादा अगर आप अभी के टाइम में एग्रेसिव रहोगे तो लॉस करके ही निकलोगे, क्योंकि वन वे मोमेंटम था और अभी वन वे सेलिंग आ रहा है। इसके पहले कंटिन्यू साइडवेज था, तो फिलहाल 100 के लेवल तक तो अभी मिनिमम आ ही सकता है। इसके बाद डिसाइड होगा अप साइड पर जाना है या डाउन साइड पर, तो वेट कर लो लेवल का। अगर यहाँ पर आकर कोई भी रिवर्सल दिखता है तो हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। अगर ब्रेकडाउन देगा तो वेट कर सकते हैं अगले लेवल का। अगर 80 के आसपास आ जाता है तो बहुत अच्छा होगा, यहाँ पर हम लॉन्ग टर्म बाइंग का भी प्लान कर सकते हैं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.